हालो डियर स्टुडेंट्स टुडे वी डिसकस वाक्षिट नुमबर थ्री क्लास एट शुक्षम जीव किणमन । आज पिंकी का जनम दिन है। हड़ जनम दिन पर उसके दादाजी उसके बजाद से उसके मन पसंद छोले बडुरे लेकर आते हैं। लेकर इस बार कुरोना की वज़े से उन्होंने मना कर दिया। उसकी मम्मी ने पिंकी को सर्प्राइज देने के लिए चोले बटूरे घर पर बनाने की योज़ना मनाई बटूरे बनाने के लिए उन्होंने थोड़ा सा मैदा लिया उसमें थोड़ी सी चीनी करम बानी और दो चुटकी यीस पाड़ा मिलाकर उसे नरम आटे में गूनकर बरतन में दो गंटे के लिए रख दिया कुछ गंटों के बाद पिंकी ने देखा वैटा फूल गया जिससे ममी ने बटूरे बनाए पिंकी बहुत कुछ थी क्योंकि अब उसको उसकी मन पसंद काने की चीज़ें मिल गई यहाँ पर आटा इसलिए फूल गया क्योंकि उस आटे में मौजूद यीस्ट जो की एक सुक्षम जीवी है ने तेजी से जनन कर स्वेशन के दोरान कारबन डाएकसाइट गैस छोड़ी और गैस के बुल बलों ने आटे में फसकर उसे फूला दिया यहाँ यहीस्ट की वज़े से कारबन डाएकसाइट गैस रिलीज हुई और वाटूरे गैस की वज़े से फूल गए उसकी मौमी ने बताया कि इसी तरह से ब्रैड केक और पेस्टी भी नरम होकर स्पंजी बनाए जाते हैं हमने ब्रैड वे में देखें को चोड़ चोड़ चेज होते हैं वो गैस की वज़े से होते हैं इस परक्रिया का इस्तमाल सरक्रा से ऐलकोहल ऐसे टिक एसिट बनाने के लिए भी क्या जाता है चीनी के ऐलकोहल में परिवरतन की परक्रिया किन्वन या फर्मेंटेशन कहलाता है इस परक्रिया की सबसे पहले कोज लूई पास तो आप इसको यहां से यहां तक लेख सकते हैं चीनी चीनी जैनी सरक्रा के एलकोहल में परिवर्तन की प्रक्रिया किन्वन यह फर्मेंटेशन के लाता था इस पर गयरकी को सबसे पहले लुई पास्चान ने ठारा सब्तावन में की तो कोशन नमबर वन हो गया है इसका अंसर किड़ मन प्रक्रिया द्वारा प्रापकरी नहीं पांच खाद्यपदा था नाम लख्ये और लीखिरे रवे लाताיס कने लो से नहीं प्रक्रतिस परगई हैं अर्ट केक पेस्टी खाद्यपदार्थ पूचिए और बतूर लिए भटूर बनाने के लिए ठीक है को है ममी ने बतूर बनाए तो बटूर लिए इसको है अब आप और इसके लाभ आप इड्ली लिए सकते हैं डोसा ले सकते हैं ठीक है तो अंसर होगे आपका पांच खात पदार्तम होगे इडली डोसा भटूरे ब्रेड ठीक है फिर तो और केक भी तो यह किनमन परिक्रिया खाते पदार्ते हैं ठीक है सिरका भी एक सिरका लेख सकते हैं इलकॉल भी लेख सकते हैं कौंग साथ सुक्षम जीव किनमन परिक्रिया में साइक है तो इसका अंसर है येस्ट येस्ट जो है किनमन परिक्रिया में साइक है तो येस्ट लिखते हैं से ठीक है अपने मन पसंद किसी दो खाने की वस्तों के नाम लिखे जो किनमनों पर क्रियादारा बनाए जाते हैं तो दो वस्तों हमने पहले ही डिसकस कर रखी आप लिख सकते हैं उसमें बटूरे लिख दें दोसा लिख सकते हैं ठीक है इडली लिख दें ब्रैड लिख दें जो चाहें वो लिख दें उपर की कई गतिवीदी में आटा क्यों फूल गया था कारण बताएं ठीक है तो यहां पर आटा इस खाली लिखें आटा इसलिए फूल गया क्योंकि उस आटे में मौझूद यीस जोकि एक सूसमजी भी ही है यह तेजी से जनन कर सोसन के दौरान कारण अक्साइड गयस ठोड़ी और गयस के बुलबुलों ने आटे में फासकर उसे फुला दिया ठीक है तो आप यहां तक दिए इसको ठीक है इस तरीके से आपके यह चोटी सी वर्कशीट कम्प्लीट हुई और आपको कोई भी दिक्कत हो ता आप पूछ सकते हैं